finally मैंने नया देसी DIY fish pond बना लिया और आप लोगों का इंतज़ार ख़त्म हुआ। तो ये वीडियो कंप्लीट गाइड और ट्यूटोरियल वाला वीडियो है। pond टब में बनाएं या फिर बाल्टी में, उसके अंदर पानी कितना रखें, पौधे कहाँ से लाएं, मछलियाँ कौन-कौन सी खरीदें और मछलियाँ मरती क्यों हैं और ये पानी वाले पौधे मिलेंगे कहाँ, मछलियाँ कौन-कौन सी लाएँ और मछलियों को क्या खिलाएं, मछलियों को बिल्ली या फिर चिड़िया से कैसे बचाएँ और मछलियाँ मरती क्यों हैं, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक वॉच कीजिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी, इन्फॉर्मेटिव लगेगी और अगर आपको मेरा ये नया देसी DIY fish pond पसंद आएगा तो जैसे ही आप लोग इस वीडियो पे 202 लाइक और 100 शेयर का टारगेट कंप्लीट करवाते हैं, मैं वैसे ही तुरंत आप लोगों के लिए एक और नया देसी DIY fish pond बनाकर लेता आऊँगा। अपना नया pond बनाने के लिए मैंने कुछ नया घड़ा लेकर आया है। ये छोटे साइज़ के घड़े हैं और इनका जो ढक्कन है उस, उनके ऊपर मैंने एमसील की मदद से इनको चिपका दिया है। एमसील आपको काफ़ी आसानी से हार्डवेयर स्टोर पे मिल जाएगा। मैं इनको इस तरह क्यों चिपका रहा हूँ और इनका क्या इस्तेमाल होगा वो मैं आपको आगे बताऊँगा। और जो ये बड़ा वाला घड़ा है इसको मैं चिपकाने वाला था, तब तक एमसील सूख कर हार्ड हो गया था, कड़ा हो गया था, तो मैंने फेविक्विक का सहारा लिया और फेविक्विक से मैंने इसको चिपकाया। अपने नए pond के लिए मैंने कुछ पौधे भी लेकर आया है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दो तरह के आपको पौधे देखने को मिल रहे होंगे। ये पौधे मैं कहाँ से लेकर आया हूँ, उनका नाम क्या है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगा। अभी मैं आपको ये टब दिखाता हूँ जिसके अंदर मैं अपना एक छोटा सा प्यारा सा pond बनाने वाला हूँ। ये 50 लीटर का टब है, इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है और काफ़ी अच्छा है और इसका चौड़ाई भी काफ़ी अच्छा खासा है। मछलियों को सीधा ऊपर नीचे तैरने से ज़्यादा अगल बगल तैरने में ज़्यादा मज़ा आता है। और अगर आप बाल्टी के अंदर pond बना रहे हैं तो उसमें मछलियों को साइड में तैरने का जगह स्पेस कम रहता है, तो जिसके कारण मछलियाँ स्ट्रेस में आकर मर जाती हैं। और कई बार आप लोग टब को पूरा पानी से भर देते हैं ऊपर तक, जिसके कारण मछलियाँ पानी से कूद कर मर जाती हैं। हाँ, बहुत सारी मछलियों को जंपिंग का, कूदने का शौक रहता है और अगर पानी का लेवल कम रहे तो वो कूद कर वापस पानी में चली जाती हैं। तो इसीलिए आप ऊपर से 2 इंच छोड़कर अपने टब के अंदर एक छोटा सा छेद कर दीजिए और जब भी आप पानी भरेंगे और जब पानी इस छेद से ऊपर हो जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली ही बाहर निकल जाएगा। मेरे यहाँ पर ड्रिफ्ट वुड नहीं मिलता है और ऑनलाइन इनका दाम भी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो मैंने एक पुराने अमरूद के पेड़ से उन, उसका एक सूखा हुआ डाल काटा और उसको मैंने यहाँ पर ड्रिफ्ट वुड की तरह इस्तेमाल किया है। मेरे पास सफ़ेद वाला पत्थर पड़ा हुआ था तो मैंने उसी को इसके साइडों में बिछाकर उसको अच्छी तरह से सजा दिया। ये पत्थर आपको एक्वेरियम स्टोर पे मिल जाएंगे और जगह के हिसाब से इसका प्राइस भी थोड़ा कम ज़्यादा रहता है और ये किलो के हिसाब से मिलता है। शुरुआत में मैंने जिन घड़ों को तैयार किया था उनको मैं अंदर से साफ़ करके उसके बाद मैं उन घड़ों को इसके अंदर सजाने वाला हूँ इस टब के अंदर। ये घड़े बहुत काम के हैं, जब भी आपकी मछलियों को डर लगता है तो वो इसमें छुप सकती हैं, या फिर कोई बिल्ली या कोई चिड़िया आपकी मछलियों को खाने के लिए आपके तालाब के आसपास आए, उसमें पंजा मारे या फिर अपना चोंच मारे, तो मछलियाँ उनसे बचने के लिए इन घड़ों के अंदर छुप सकती हैं। और अगर आपकी मछलियों को छुपन छुपाई खेलने का शौक हो तो उसके लिए भी वो इन घड़ों का इस्तेमाल कर सकती हैं।
इसके बाद आते हैं पानी वाले पौधे, water plants. आपके pond को एक natural pond का लुक देने के लिए ये पौधे काफ़ी ज़रूरी होते हैं। मछलियाँ और उनके बच्चे इनमें छुपते भी हैं और इनके पुराने जड़ों को भी खाते हैं। सच में ये पौधे बहुत काम के हैं। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि आप ये पौधे कहाँ से खरीदते हैं, कहाँ से लाते हैं, मुझे भी बताइए। और बहुत सारे लोग चाहते हैं कि मैं उन्हें ये पौधे कुरियर कर दूँ, पर ये पॉसिबल नहीं है। अगर आप इन पौधों को अच्छे से पैक नहीं करते हैं तो ये बहुत जल्दी रॉट हो जाएंगे, सड़ जाएंगे डब्बे के अंदर ही और आपको सड़ा गला पौधा मिलेगा। सच बताऊं तो मैंने इन पौधों को ख़रीदा नहीं है और अगर आपको भी ये पौधे चाहिए फ्री में तो आप अपने घर के आसपास या फिर अपने शहर में इस तरह के नेचुरल तालाब ढूंढ सकते हैं। बरसात का पानी ज़्यादा देर तक जमा रहता है तो इस तरह के पौधे उन पानी के ऊपर उग जाते हैं। मुझे भी इन पौधों का ज़रूरत था इस नए pond को बनाने के लिए, तो मैंने इस तरह का नेचुरल तालाब अपने घर के पास में खोजा और मैं वहाँ से इन पौधों को लेता आया। इन पौधों को निकालते समय आपको ध्यान देना है कि तालाब के किनारे का मिट्टी काफ़ी दलदली होता है और उसमें पैर बहुत ज़्यादा धंसता है, तो आप जब भी इन पौधों को निकालें तो आप सावधानी से और ध्यान से किसी बड़े के साथ में ही निकालें। इस बड़े पत्तियों वाले पौधे का नाम है वाटर हाइसिंथ। इसको मैंने लकड़ियों के आसपास सेट किया है। इससे मेरे DIY pond के अंदर बहुत ही प्यारा नेचुरल लुक आएगा। इसके बाद मैंने टब के अंदर पानी भरा और पानी भरते समय घड़े भी थोड़ा मोड़ा हिल रहे थे तो उनको मैंने सेट करके अच्छी तरह से पानी भर दिया। और अब देखिए पानी जैसे ही फुल हुआ तो पानी इस छेद से जैसे ही ऊपर गया तो जो एक्स्ट्रा पानी था वो इस छेद से बाहर निकलने लगा। तो ये है इस छेद का फ़ायदा। और अगर आपके तालाब के अंदर छोटी मछलियाँ हैं, बच्चे हैं, तो आप इस छेद के अंदर कॉटन रुआ भी लगा सकते हैं। पानी जैसे ही फुल हुआ तो ये लकड़ी साइड में हो गया, क्योंकि ये लकड़ी पूरा सूखा हुआ था तो ये पानी के अंदर डूब नहीं पाया। तो मैंने एक बड़े पत्थर के मदद से इस लकड़ी को उसका जगह पे सेट किया। मेरे पुराने DIY pond के अंदर बहुत ज़्यादा हॉर्नवर्ट पौधे बहुत ज़्यादा ग्रो हो गए थे, तो मैंने अपने पुराने pond से कुछ पौधे निकाले और उनको मैं इस नए pond के अंदर शिफ्ट करने वाला हूँ। ये जो आप पतली पतली पत्तियों वाला पौधा देख रहे हैं इसका नाम है हॉर्नवर्ट। इसको मैंने लकड़ी के आसपास और जो हमने वाटर हाइसिंथ लगाया था उसके आसपास मैंने इसको सेट किया, जो कि एक नेचुरल लुक देगा। इसके बाद जो ये छोटी छोटी पत्तियों वाला पौधा है इसका नाम है डकवीड। ये एक फ्लोटिंग प्लांट है, इसी तरह पानी के ऊपर तैरता रहता है वाटर लेटूस की तरह। उसी का सबसे छोटा रूप आप इसको बोल सकते हैं। मैंने इसको इसी तरह पानी के ऊपर रख दिया और ये धीरे धीरे करके पूरा पानी में फैल गया। ये मैं शाम के समय वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मैं मछलियाँ लाने चला गया था और जिन मछलियों को मैं ढूंढ रहा था, चाह रहा था इस pond में डालने का, तो कई जगहों पे ढूंढने के बाद आखिरकार मुझे वो मछलियाँ मिल गई। वो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ, जो कि इस प्लास्टिक के अंदर है। आप एक बार गेस कीजिए वो मछलियाँ कौन सी हैं, उनका नाम कौन सा है। आप जल्दी से कमेंट कीजिए, मैं थोड़ा देर आपको टाइम दे रहा हूँ, आप जल्दी से कमेंट कीजिए। उसके बाद मैं खोल कर आपको तो दिखाई दूंगा लास्ट में। एक बार आप सबसे पहले कमेंट करके बताइए।
क्या आपने कमेंट कर दिया? तो चलिए मैं आपको अब मछलियाँ दिखाता हूँ। तो ये रही वो मछलियाँ, इनका नाम है guppies. ये छोटे साइज़ की मछलियाँ होती हैं, मौली मछलियाँ जो कि मैं अपने पुराने टब में रखता हूँ, उनसे भी इनका साइज़ छोटा होता है, लेकिन उनसे खूबसूरती में कम भी नहीं है। बहुत सारे लोग चाहते थे कि मैं एक गप्पी pond बनाऊँ, तो ये रहा वो गप्पी pond और ये रही वो गप्पी मछलियाँ जिनको मैं लेकर आया हूँ। ये पानी थोड़ा सा गंदा है जिसके कारण आपको मछलियाँ क्लियर नहीं दिख रही होंगी, तो जल्दी से मैं इनको इस पानी के अंदर छोड़ता हूँ, फिर आप इनको देखिएगा। लेकिन उससे पहले हमें एक्वामेट करना होता है। अगर आप मछलियों को खरीद कर डायरेक्ट उनको नए पानी के अंदर डाल देते हैं तो मछलियाँ मर भी सकती हैं। तो आपको सबसे पहले एक्वामेट करना होगा। इससे इस टब का पानी और इस प्लास्टिक के पानी का टेम्परेचर, तापमान बराबर हो जाता है और मछलियाँ एडजस्ट कर जाती हैं। तो जब तक मछलियाँ पानी के अंदर एडजस्ट हो रही हैं तब तक मैं थोड़ा सा मेडिसिन इस पानी के अंदर डाल देता हूँ। ये एक जनरल मेडिसिन है, जहाँ से आप मछलियाँ खरीदेंगे वहीं पर उसी एक्वेरियम शॉप पे आपको ये मेडिसिन भी मिल जाएगा। आपको पाँच से छः बूंद पानी के अंदर डालना है, इससे हार्मफुल बैक्टीरियाज मर जाएंगे और इससे बहुत प्यारा पानी के अंदर कलर भी आता है। पानी के अंदर डालकर आपको इस तरह हाथों से पानी को अच्छी तरह से थोड़ा चला देना है, जिससे ये दवाई पूरे पानी में अच्छी तरह से घुल जाएगा। पंद्रह मिनट तक इस तरह आपको अपनी मछलियों को पानी के अंदर छोड़ देना है और इसके बाद अब प्लास्टिक खोलने का बारी। तो मैं ये गंदा पानी अपने इस pond के अंदर, अपने इस तालाब के अंदर नहीं डालने वाला हूँ। मैं बस मछलियों को इस pond के अंदर डालने वाला हूँ। तो उसके लिए मैंने ये नेट लिया है। ये नेट भी आपको एक्वेरियम स्टोर पर ही मिल जाएगा। तो मैंने नेट से इन मछलियों को छाना और उनको उनके नए घर में नए देसी DIY fish pond के अंदर शिफ्ट कर दिया। सॉरी, नया देसी DIY guppy fish pond. तो मछलियों को इस पानी के अंदर एडजस्ट होने में थोड़ा समय लगेगा। अभी इसके बाद मछलियों को छोड़ने के बाद आपको पानी के अंदर कोई चीज़ नहीं डालना है, कोई खाना वगैरह नहीं देना है इन मछलियों को। इनको कुछ घंटों तक एडजस्ट होने के लिए इसके नए घर में छोड़ देना है। और मैं भी आपको कल सुबह मिलता हूँ। अभी सुबह के आठ बज रहे हैं और जब मैं अपनी मछलियों को देखने के लिए आया था तो ये मछलियाँ इस घड़े के अंदर भी घूम रही थी और आसपास ये बहुत अच्छे से घूम रही हैं, खेल रही हैं। ये इस टब के अंदर बहुत ज़्यादा खुश हैं। ये एक्वेरियम शॉप में एक छोटे से ग्लास के अंदर थी और अभी इनके पास बहुत बड़ा स्पेस है घूमने के लिए, खेलने के लिए। अब मैं इन्हें खाने के लिए कुछ देने वाला हूँ। जो fish फूड मैं अपनी मौली मछलियों को देता था पुराने pond के अंदर, वही वाला fish फूड मैं इनको भी खिलाऊंगा। बस उसको मैंने बारीक कर लिया है क्योंकि गप्पी मछलियों का मुंह मौली मछलियों से छोटा होता है और वो पूरा दाना नहीं एक बार में खा सकती हैं। तो मैंने एक बार ग्राइंड कर लिया है, पीस लिया है अच्छी तरह से। फिर एक चुटकी मैंने ये fish फूड अपनी मछलियों को दे दिया है। और मैं आपको एक बात तो बताना भूल गया, मैं बारह मछलियों को लेकर आया था, बारह गप्पी मछलियाँ मैंने खरीदा था और दुकान वाले ने एक एक्स्ट्रा मछली भी दे दिया था, साथ में तेरह मछलियाँ टोटल थी। आप देख पा रहे होंगे इन मछलियों ने अभी खाना शुरू नहीं किया है। कुछ मछलियाँ खा रही हैं और कुछ मछलियाँ अभी खाना नहीं खा रही हैं। वो क्यों, मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। मैंने जो तेरह मछलियाँ लेकर आया था उसमें से एक मछली को मैंने गलती से प्लास्टिक के अंदर ही छोड़ दिया था, बारह मछलियों को ही शिफ्ट किया था। फिर उसके बाद मैंने प्लास्टिक देखा तो मैंने जल्दी से उस मछली को pond के अंदर डाला। तब तक मछली थोड़ा डैमेज हो गई थी और वो थोड़ा अच्छी तरह से नहीं मूव कर रही थी, अच्छी तरह से नहीं तैर रही थी। लेकिन मैंने सोचा था कि सुबह तक शायद वो ठीक हो जाए, लेकिन सुबह मैंने देखा तो वो मछली मर गई थी। अफसोस ये मछली मेरे गलती के कारण मरी, मैंने ध्यान नहीं दिया और ये मछली मर गई। आप भी जब मछलियों को शिफ्ट कर रहे हो तो एक बार अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा। मैंने सोचा था बारह मछलियाँ आई हैं तो मैंने बारह मछलियों को शिफ्ट कर दिया था, लेकिन एक एक्स्ट्रा मछली थी और उसको मैंने बाद में ध्यान दिया। पर अभी सभी बारह गप्पी मछलियाँ बहुत ज़्यादा खुश हैं क्योंकि उनको एक नया नेचुरल इन्वायरमेंट मिल गया है जो कि उनके पुराने घर से तो बहुत बढ़िया है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यहाँ तक इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको ये नया देसी DIY guppy fish pond पसंद आया होगा। अगर आपको मेरी मछलियाँ पसंद आई तो इस वीडियो पे 202 लाइक का टारगेट जल्दी से जल्दी कंप्लीट करवा दीजिएगा। इतना तो आप लोग कर ही सकते हैं। और जैसे ही इस वीडियो पे 100 शेयर का टारगेट कंप्लीट होता है, इस वीडियो को आप लोग 100 जगहों पे शेयर जैसे ही कर देते हैं तो मैं तुरंत ही आप लोगों के लिए एक और एक और नया देसी DIY fish pond बनाकर लेता आऊँगा। वो इस नए तालाब से भी अलग होगा, इससे भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत और अलग होगा। अगर आपका कोई सवाल है, कोई सुझाव है इस pond से जुड़ा हुआ, मछलियों से जुड़ा हुआ, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ इस तरह की मछलियों से रिलेटेड, गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं मछलियों और पौधे से जुड़ी हुई वीडियो अपलोड करूँ तो आप वो सबसे पहले देख पाएँ। तो मिलते हैं जल्द ही नए वीडियो के साथ। Okay, bye.